हाँ जी गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस चैनल पर। और हम लोग आज एक्सेल की सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं। जैसे कि आ, मेरी आपसे पहले बात हुई थी, मैंने अनाउंसमेंट किया था basic to super advance Excel ये ट्रेनिंग प्रोग्राम होगा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। और हम इसमें वन बाय वन सीक्वेंस में जो है वीडियोस वो डालना शुरू करेंगे। आज एक बहुत बड़ा लेक्चर मैं आपसे जो है ये आपसे शेयर कर रहा हूँ। बिल्कुल स्टार्टिंग से हम चल रहे हैं और इसमें हम VLOOKUP फंक्शन, मैच फंक्शन और साथ ही साथ रियल लाइफ में जब आप डेटा पे काम करते हैं एम आई एस में तो क्या-क्या चैलेंजेस आते हैं, तो इसमें मैंने घुमा फिरा के आपको क्वेश्चंस भी दिए हैं ताकि आपको रियल लर्निंग भी मिले। तो बहुत सीरियसली होके आप इस पूरे लेक्चर को देखिएगा और जहाँ जहाँ आपको दिक्कत आती है आप कमेंट सेक्शन में पूछते रहिएगा, आपको मैं पूरी हेल्प करूँगा। और साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो भी हमने डिस्कस किया है उसकी, उसका लिंक भी होगा फाइल का, वहाँ से।
आज हम जो चीज़ें कवर करेंगे, वी वी विल टॉक, हम VLOOKUP पे बात करेंगे और मैच फंक्शन पे बात करेंगे। और जो हमने कल रिवाइज़ किया था, जो हमने कल सेल रेफरेंसिंग यूज़ की थी, आ, उसका यूज़ हम देखेंगे कि कैसे फॉर्मूलेस में यूज़ होता है। VLOOKUP की सबसे पहले बात करते हैं। VLOOKUP को वर्टिकल लुकअप भी कहा जाता है। ये एक्सेल का सबसे ज़्यादा पॉपुलर फार्मूला है, सबसे ज़्यादा पॉपुलर है और सबसे ज़्यादा यूज्ड फार्मूला है, क्योंकि ये फंक्शन की जो जो इसका पर्पस है, जो इसका ऑब्जेक्टिव है, वो हमें एक्सेल में बहुत बार ऐसी सिचुएशंस होती हैं जहाँ पे हमें इसको यूज़ करना होता है। जैसे लुकअप है, ये लुकअप का मतलब ये है कि जब आपको एक वैल्यू को दूसरी दूसरे टेबल में सर्च करना हो तो उसमें हम वर्टिकल लुकअप, VLOOKUP यूज़ करते हैं। यानी कि ये आपका दो टेबल्स में चलता है, इसमें मिनिमम दो टेबल्स तो चाहिए चाहिए, सिंगल टेबल पे कभी नहीं चलता। आ, एक हम मान के ये चलते हैं कि यहाँ पे आपका एक टेबल होता है प्राइमरी टेबल, जिस टेबल में आपके सारी कंपनी का रिकॉर्ड है, कुछ भी हो सकता है। जैसे हम मान के चलते हैं कि उसमें एम्प्लॉय आईडी है, स्टेटस है और कुछ लेट्स से लोगों के नाम हैं। तो मैं एक ये थोड़ा सा डमी डेटा बनाता हूँ। इसमें हमारे पास ये एम्प्लॉय आईडीज़ हैं hundred, hundred one, all that, और उसके बाद हमारा स्टेटस है। लेट्स से ये एक डेटा मैं बना रहा हूँ। इसमें आ, सबसे पहले ये एक तरीके से आप कह सकते हैं कि आपका लेट्स से प्राइमरी डेटाबेस है और इसमें हमारे पास कंपनीज के एम्प्लॉयज़ का कुछ डेटा पड़ा हुआ है, कुछ भी इंफॉर्मेशन पड़ी हुई है। ये आपका एक टेबल है और इस टेबल में आपका पूरा डेटाबेस पड़ा हुआ है। और इसमें हमारा यहाँ पे हम अपना आपका खुद का जो यहाँ पे डेटाबेस है एम्प्लॉय आईडी, आपके कुछ एम्प्लॉय आईडीज़ पड़े हुए हैं जिनका मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ यहाँ पे इस तरीके से। लेट्स से आपकी कंपनी, आपकी आपके डिपार्टमेंट में आपको ये लिस्ट दी गई है और आपको बोला गया है कि भाई आपने इनका नेम है वो आइडेंटिफाई करना है मेन टेबल से, आपने एचआर को बोला कि मुझे अपना पूरा लिस्ट दे दो। वैसे तो एमआईएस लोग ही ये सारा डेटा मेंटेनेंस रखते हैं अपने पास, बट चलिए मान के चलते हैं आप किसी और डिपार्टमेंट में आपने एमआईएस से बोला या एचआर से बोला, जिनके पास ये पूरा रैकेट पड़ा है कंपनी का, कोई ना कोई तो मेंटेन कर ही रहा होगा। जनरली एचआर और एमआईएस वाले तो हमेशा मेंटेन करते हैं, एमआईएस स्पेशली। तो आपके पास ये पूरा डेटा आया, आपने यहाँ पे इसको पेस्ट किया और अब इसमें हम मान के चलते हैं कि हमारे पास पाँच हज़ार, छः हज़ार, दस हज़ार पूरा पैन का इंडिया का हमारे पास ये डेटाबेस है और इसमें कहाँ कौन सा एम्प्लॉय आईडी पड़ा है हमें नहीं पता, लेकिन हमें जॉब दिया गया है कि हमें अपने ये स्पेसिफिक डिपार्टमेंट्स के लोग हैं, इनका हमें नाम देखना है इस डेटाबेस में। अब अगर आपको फॉर्मूलेस नहीं आते हैं तो ऑब्वियसली आपके पास जो ऑप्शन होगी वो यही होगी कि आप यहाँ पे जाके ये इसको फाइंड करना शुरू करेंगे। मैं कॉलम डी को सिलेक्ट करूंगा और मैं कंट्रोल एफ प्रेस करूंगा। कंट्रोल एफ एक्चुअली फाइंड के लिए शॉर्टकट की होती है। आप इस पर फाइंड में लिख सकते हैं कि आपको क्या फाइंड करना है। तो जैसे मुझे 101 फाइंड करना है, मैं फाइंड पे जब क्लिक करूँगा तो आप देखिए कि उसने आपके लिए एक सेल जो है सेलेक्ट कर दिया। तो ये प्रोसेस आप पूरा का पूरा रिपीट करेंगे, आप यहाँ पे फिर पेस्ट करेंगे, आप फिर 108 है, फिर आप इसको सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल एफ, फिर आप 108 करेंगे और फिर आप इसको फिर फाइंड करेंगे। और अभी जहाँ पे आपको लेके जाएगा, अगर ये है वहाँ पे आईडी, तो वो आपको लेके जाएगा। ये जैसे आप देख रहे हो यहाँ डी थर्टीन भी आपको दिख रहा है, तो यहाँ से आप ये वैल्यू कॉपी करेंगे और पेस्ट करेंगे। अभी तो छोटा डेटाबेस है इसलिए मैं कंट्रोल एफ नहीं करूँगा, मैं तो फटाफट देख सकता हूँ, पर डेटा बड़ा भी हो सकता है। उस केस में आप ऐसे एक एक करके सेल तो चेक करोगे नहीं कि आप उसको स्क्रॉल नीचे कर रहे हो। कंट्रोल एफ उस टाइम हम यूज़ करेंगे। कंट्रोल एफ अगर आपको शॉर्टकट की नहीं पता है तो मैं लिख देता हूँ, कंट्रोल एफ फाइंड के लिए यूज़ करते हैं हम। आ, वैसे ही इसका रिबन में भी टैब होता है, आ, आप होम टैब में जब जाएंगे तो यहाँ पे ये फाइंड एंड सिलेक्ट का ऑप्शन होता है, तो यहाँ से भी आप ये फाइंड यूज़ कर सकते हैं। ये सेम ही विंडो है, खैर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ जस्ट इन केस आपको रिबन के थ्रू कभी जाना हो। रिबन की, रिबन में भी आपको पता होना चाहिए कहाँ कौन सी ऑप्शन है। आ, बेशक हम हमेशा शॉर्टकट की यूज़ करें बट पता तो होना चाहिए। तो ये मैंने आपके लिए एक स्नैगेट बना दिया है होम टैब के अंदर और ये है आपका फाइंड ऑप्शन रिबन के थ्रू। अब इसमें आ, हम लोग ये मैनुअल काम नहीं करेंगे बिकॉज अगर आप खुद सोचो कि अगर आपके पास ऐसे हज़ार एम्प्लॉयज़ हैं और डेटाबेस बीस तीस हज़ार का पड़ा है और आपको एक एक करके एम्प्लॉय आईडीज़ ढूंढनी है, तो ये एक दिन का काम नहीं है, इसमें आपको कम से कम एक हफ्ता लग जाएगा या जो भी है। खैर इस चीज़ को सॉर्ट आउट करने के लिए हमें एक्सेल ने फंक्शंस दिए हुए हैं, जैसे हम जानते हैं। अब उन फंक्शंस में भी वैरायटी है, मतलब हर एक फंक्शन का ऑब्जेक्टिव अलग होता है। तो इसमें आ, जब आप किसी भी ऐसे टास्क पे काम कर रहे हो जहाँ पे आपको कुछ ढूंढने के लिए बोला जा रहा है, लुकअप के लिए बोला जा रहा है, तो आपके माइंड में सबसे पहले VLOOKUP ही आएगा। लेकिन ये अलग बात है कि उसके बाद जैसे जैसे आप और फंक्शंस करते जाएंगे तो उसमें आपको फिर और भी जब फंक्शंस आपके के माइंड में आते रहेंगे तो उस टाइम थोड़ा सा कन्फ्यूजन भी रहेगा कि ये फंक्शन लगाऊं या वो फंक्शन लगाऊं। तो उसके लिए हमें प्रैक्टिस बहुत करनी होगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको फंक्शन का इन एंड आउट पता होना चाहिए। आपको उसके ये पता होना चाहिए कि एक्चुअल में यहाँ पे ये फंक्शन लग सकता है या नहीं लग सकता है, और लग नहीं सकता है तो उसका रीज़न क्या है। जैसे आ, हर फंक्शन का अपना पर्पस होता है। अब जब जब भी बात हम करें ढूंढने की, कुछ लुकअप करने की, तो डेफिनेटली आप vlookup के बारे में सबसे पहले आपका माइंड वहीं जाना चाहिए। फिर उसके बाद फर्दर vlookup के अपने कुछ रूल्स हैं जिस पे हम बात करेंगे, तो वो रूल्स में फिर आप उसको चेक करोगे अपने माइंड में कि ये रूल्स पे क्वालिफाई हो रहा है, क्या मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ, कर सकता हूँ तो करूँगा, नहीं तो फिर मैं अगर नहीं कर सकता हूँ तो मैं फिर किसी और lookup फंक्शन के बारे में सोचना शुरू करूँगा। lookup में और भी फंक्शंस हैं वो हम करेंगे। lookup मतलब lookup फैमिली के फंक्शंस की बात कर रहा हूँ, मतलब जो फंक्शंस इंफॉर्मेशन ढूंढने में आपकी मदद करते हैं। तो vlookup जो है, जब हम vlookup यूज़ करते हैं, uh, मैंने आपको कल भी बताया था कि आप कोई भी फॉर्मूला जब एक्सेल पे लगाते हो तो हमेशा आप इक्वल्स टू साइन से उसकी शुरुआत करते हो। तो जब मैं vlookup टाइप करता हूँ यहाँ पे, इसके बारे में ऑलरेडी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको एक्सेल में यहाँ पे दिख जाती है। इसको फ़िलहाल हम रीड नहीं करेंगे, मैं सीधा फॉर्मूला बार पे जाके इसको रन करता हूँ, मतलब स्टार्ट करता हूँ। ओपन ब्रैकेट सबसे पहले आप फंक्शन पे लगाएंगे। ओपन ब्रैकेट से क्या होता है कि फंक्शन आपका ओपन हो जाता है, मतलब फंक्शन अपने पैरामीटर्स आपको दिखाना शुरू कर देता है, यानी कि आपको ये पता लगना शुरू हो जाता है कि इस फंक्शन में एक्चुअली कितने पैरामीटर्स हैं जो मुझे यूज़ करने हैं, या आप कह लें कितनी इनपुट वैल्यूज़ हैं जो मुझे इसमें यूज़ करनी है। अब जैसे lookup वैल्यू है, comma table array, comma column index number और कॉमा रेंज lookup, तो ये मेरे पास चार पैरामीटर्स हैं। ये चार पैरामीटर्स जब तक मैं इस एक्सेल फंक्शन में नहीं डालूंगा, ये फंक्शन मुझे आउटपुट नहीं देगा। ये पैरामीटर्स सारे मैंडेटरी होते हैं और ये कॉमा से सेपरेट होते हैं, जैसे आप देख सकते हो। सबसे अच्छी बात यह है कि इससे आपको दो हेल्प मिलती हैं। पहला तो ये कि आपको फंक्शन को याद नहीं करना, कभी भी आप फंक्शन को याद नहीं करेंगे कि उसमें कितने पैरामीटर हैं। ये ग्रेजुअली आपको सारी चीज़ें आती रही, जब तक आपके माइंड में ये चीज़ें नहीं आपको ऑटोमेटिक आपका माइंड इनको ग्रास्प करता है, आप इसको बिल्कुल फ्री छोड़ें, मतलब इसको लिखने की कहीं ज़रूरत नहीं है। जब भी आप फंक्शन को स्टार्ट करते हैं, आपके सामने ये विंडो ओपन होगा और इस विंडो को देखते ही आपको याद आ जाएगा कि कौन-कौन से पैरामीटर्स इसमें हैं और क्यों हैं, ठीक है। आ, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अभी जैसे lookup वैल्यू है, टेबल एरे है, कॉलम इंडेक्स नंबर है, रेंज lookup है, ये थोड़े से टेक्निकल वर्ड लग रहे हैं, लेकिन आप अगर एक बार vlookup पे काम कर लोगे तो किसी और फंक्शन पे जब आप जाओगे आपको मिलते जुलते पैरामीटर्स मिलेंगे, मतलब इससे और फंक्शंस को अंडरस्टैंड करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, राइट। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप कभी भी फंक्शंस को जब यूज़ करते हो तो एक बहुत अच्छी एक्सेल हमें हेल्प देता है, और वो हेल्प ये है कि जिस पैरामीटर पे आप होते हो वो हमेशा बोल्ड होता है। जैसे अभी अगर आप देखो तो lookup वैल्यू आपका बोल्ड है, तो इसका मतलब ये है कि अभी जो आप पैरामीटर यूज़ कर रहे हो, आप जो भी वैल्यू इस पर अभी सेलेक्ट करेंगे वो lookup में जाएगी।
अगर मैं कॉमा प्रेस कर देता हूँ तो ये मुझे टेबल एरे को बोल्ड कर देगा। इसका मतलब ये है कि मैं टेबल एरे पे बैठा हूँ अभी। तो कॉमा कॉमा करके आप जैसे जैसे आगे जाते जाएंगे ये उन पैरामीटर्स को बोल्ड करता जाएगा। तो इससे हमें ये हेल्प मिल जाती है कि हम जब भी कॉमा जा कॉमा प्रेस करके आगे जाते हैं तो हमें ये पता लगता रहता है कि हमारा फंक्शन आगे मूव हो रहा है और हम किस पैरामीटर पे अभी बैठे हैं और हमें इसका क्या करना है। तो स्टार्ट करते हैं। चार पैरामीटर्स हैं, चारों को एक एक करके डिस्कस करते हैं। VLOOKUP लगाने से पहले अगर आप देखें कि आपने एम्प्लॉय आईडी 101 को आपको इसका नाम चाहिए तो आप पुनीत इसका नाम है एम्प्लॉय आईडी का। तो अगर आप इस पूरी कैलकुलेशन को देखें विदाउट एनी फंक्शन, ये क्या हुआ, आपने 101 पिक किया, 101 पिक करके आपके दिमाग ने यहाँ से उसको ढूंढना शुरू किया, सर्च करना शुरू किया। जैसे ही आप 101 पे पहुंचे आपके माइंड ने सिग्नल दिया कि अब आगे जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मुझे मिल गया जो मुझे ढूंढना है। उसके बाद आपके माइंड ने फिर यहाँ पे नज़र दौड़ाई कि ये नीम है, तो नीम है तो ऑटोमेटिकली आप यहाँ पे जाके रुक गए, यहाँ पे नहीं रुक गए आप क्योंकि मैं स्टेटस नहीं मांग रहा हूँ। अब यही चीज़ आपको VLOOKUP को आ, बतानी है कि जिस तरह से आपने चीज़ें रीड की उस तरीके से VLOOKUP भी रीड करेगा, तो नेचुरली VLOOKUP आपको वही आउटपुट देगा जो आप एक्चुअली खुद मैनुअली वो सारा काम कर रहे थे, ठीक है। तो उसके लिए ये चार पैरामीटर्स यूज होते हैं। Lookup वैल्यू, lookup वैल्यू का मतलब ये है कि क्या वैल्यू आप ढूंढना चाहते हो। तो वैल्यू जो मुझे ढूंढनी है, आप जब मैंने आपसे अगर मैं वैसे भी आपसे क्वेश्चन पूछता तो आप जब पुनीत आंसर दे रहे हो, पुनीत क्यों दे रहे हो, कोई और क्यों नाम आप नहीं दे रहे हो, क्योंकि आप यहाँ पे देख रहे हो कि कौन सा एम्प्लॉय आईडी है, तो वही lookup वैल्यू आप VLOOKUP को बताओगे, सेल वो आप सिलेक्ट कर लोगे, के नाइन lookup आपका रेडी हो गया। मतलब VLOOKUP को ये तो पता लग गया कि अब मुझे ढूंढना क्या है, जो भी के नाइन में होगा, कॉमा टेबल एरे आपका बोल्ड हो गया। अब भाई अब जो चीज़ मुझे ढूंढनी है तो ऑब्वियसली वो किसी टेबल में होगी, तो वो टेबल भी आपको बताना पड़ेगा VLOOKUP को, क्योंकि आपकी शीट में 10-15 टेबल हो सकते हैं, आ, कहीं से भी स्टार्ट हो सकते हैं। VLOOKUP को नहीं मालूम कि किस टेबल में जाना है, तो आपको टेबल डिफाइन करना होगा। जब आपने मैनुअली भी इसको चेक किया था तो ऑब्वियसली आपने यहाँ से अपनी कैलकुलेशन स्टार्ट की, करते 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 जहाँ आपको मिला फिर आप यहाँ पहुँचे, राइट। तो आपको VLOOKUP को बताना होगा कि ये मेरा पूरा टेबल है। टेबल आप इस तरह से सिलेक्ट कर लेंगे क्योंकि इस टेबल में ही आपका एम्प्लॉय आईडी है, इस टेबल में आपका स्टेटस है, इस टेबल में ही आपका नेम है, जो भी, ठीक है। टेबल एरे कंप्लीट हो गया, टेबल बता दिया आपने कि आपको हंड्रेड एंड वन कहाँ ढूंढना है। अब अगर उसने ढूंढ लिया, मान के चलो ढूंढ लिया, अब जैसे हमने भी 101 ढूंढ लिया था, अब क्या, अब ये फीमेल है, पुनीत है या क्या है, क्या वैल्यू है, कौन सी वैल्यू मुझे चाहिए, वहां पे अब आपका ये कॉलम इंडेक्स नंबर का मतलब VLOOKUP को अगर VLOOKUP 101 पे आ जाता है तो 101 से वो आगे कैसे जाएगा, मतलब किस कॉलम में जाएगा इस टेबल के, वो कॉलम इंडेक्स नंबर बताएगा। तो कॉलम इंडेक्स नंबर इस टेबल का हमें चाहिए नेम। अगर आप इस टेबल पे ध्यान से देखो, इसमें तीन ही कॉलम है, एक्सेल की कॉलम की बात नहीं हो रही है यहाँ पे, ये हमेशा हम ध्यान रखेंगे। मतलब आप ये ना कहो कि ये A B C D E F है तो एफ के अकॉर्डिंग ये बनता है सिक्स, तो आप बोलो यहाँ पे सिक्स कॉलम में जाएंगे ना, आपके टेबल के अकॉर्डिंग कॉलम डिसाइड होगा, एक्सेल के कॉलम के अकॉर्डिंग नहीं डिसाइड होगा। आपके टेबल में नेम जो है वो तीसरा कॉलम है, तो आप बोलोगे कि अगर आपको हंड्रेड एंड वन मिल जाता है तो जहाँ पे आप रुकते हो, क्योंकि फिर फंक्शन आगे नहीं जाएगा, उसको अगर ये मिल जाता है वो आगे क्यों जाएगा, उसका जॉब पूरा हो गया है, बस वो यहाँ पे फिर आपकी इंस्ट्रक्शंस की वेट कर रहा होगा जो वो कॉलम इंडेक्स नंबर से लेगा और तीसरे कॉलम पे जाके अब क्या, अब आपका लास्ट पैरामीटर है, आपको अप्रॉक्सीमेट चाहिए, मैच चाहिए या एग्जैक्ट मैच चाहिए, दो ऑप्शंस होती हैं हमारे पास यहाँ। फिलहाल आप आंखें बंद करके हमेशा एग्जैक्ट मैच लिखेंगे, अप्रॉक्सीमेट मैच पे हम अभी बात नहीं करेंगे, बाद में बात करेंगे, ये बहुत कम यूज़ होता है आपका, मोस्टली 99% या 99.9% ही बोलूँ मैं, हमेशा हम एग्जैक्ट मैच की बात करते हैं, बट अप्रॉक्सीमेट पे हम आएंगे बाद में। मुझे एग्जैक्ट मैच चाहिए तो आप इसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप इसको सिलेक्ट कर लेंगे तो वो ऑटोमेटिकली आपको फॉल्स ला देगा, आप टाइप भी कर सकते हैं फॉल्स, ठीक है। अब एक्सेल में एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि फॉल्स का मतलब होता है ज़ीरो और ट्रू का मतलब होता है वन। तो कुछ लोग मेरी तरह इसको ज़ीरो भी लिख देते हैं और कुछ लोग फॉल्स भी लिख देते हैं, एक ही बात, जैसे आपको ठीक लगता है, ठीक है। अब मैं आपको एक, इससे पहले हम, आपने देखा होगा कि आपको आंसर तो मिल गया, लेकिन अब हम इसमें एक ये चीज़ करने जाएंगे कि इससे पहले कि मैं इस फंक्शन पे आगे बात करूं, ये लॉजिक आपको हमेशा क्लियर होना चाहिए। जनरली जब मैं स्टूडेंट्स को पूछता हूँ कि अगर आप इन दो सेल को प्लस करेंगे तो क्या आंसर आएगा, तो सबका आंसर होता है कि एरर आएगा, बिकॉज ये नंबर्स नहीं है, ये टेक्स्ट हैं और टेक्स्ट को हम ऐड नहीं कर सकते हैं। फिर मैं वही क्वेश्चन उनको यहाँ पूछता हूँ और मैं कहता हूँ अच्छा फिर ये बताओ ये ऐड होंगे तो क्या होगा, तो उनका फिर वही मोस्टली एरर आंसर आता है कि एरर आएगा, लेकिन ये एरर नहीं आएगा। यही चीज़ मैं आपको यहाँ समझाने की कोशिश करूंगा। एक्सेल जो है वो हमेशा ट्रू को एज अ वन लेके चलता है, ये उसका कंसेप्ट है, और फॉल्स को हमेशा ज़ीरो लेके चलता है। मतलब आप कहीं भी अगर ट्रू लिखते हैं और उस पर मल्टीप्लाई एडिशन करते हैं, जैसे सपोज मैं कहता हूँ ट्वेल्व, अब आप बोल, अब मैं आपको बोलूँ ट्वेल्व प्लस टू क्या होगा, आप बोलोगे एरर, लेकिन वो एरर नहीं। एक्सेल में ट्रू और फॉल्स हमेशा नंबर्स होते हैं, ठीक है। फॉल्स होता है ज़ीरो और ट्रू होता है नंबर। इसीलिए जब आप यहाँ पे, यहाँ पे जब आप जाते हो, ये फॉल्स, कुछ लोग फॉल्स लिख देते हैं, कुछ लोग ज़ीरो लिख देते हैं, लेकिन मतलब अल्टीमेटली क्या है कि zero is for exact match, मतलब मुझे एग्जैक्टली हंड्रेड एंड वन ही चाहिए, मुझे अप्रॉक्सीमेट नहीं चाहिए। अप्रॉक्सीमेट का मतलब ये कि भाई उसके आसपास का कोई नंबर हो, जैसे एक सौ एक के आसपास सौ भी हो सकता है, नाइन्टी नाइन भी हो सकता है, तो वो थोड़ी चाहिए, एग्जैक्ट चाहिए, तो इसलिए हम ज़ीरो लिखते हैं, ठीक है। तो ये चार पैरामीटर्स हैं आपके, ठीक है। पहला पैरामीटर था लुकअप, वेरी सिंपल। उसके बाद टेबल, टेबल सेलेक्ट किया, जिसको ढूंढना है कहीं ना कहीं तो ढूंढने निकलेंगे। उसके बाद कॉलम नंबर अगर ढूंढ लिया तो उसके बाद क्या क्या चाहिए आपको, वो डिपेंड करता है हेडर। अब मैं अगर इसको स्टेटस कर दूँ, ठीक है ना, तो मुझे कॉलम नंबर चेंज करना पड़ेगा, ठीक है, मुझे इसको टू करना पड़ेगा, अदरवाइज बात नहीं बनेगी, ठीक है ना। तो कॉलम नंबर आप चेंज कर देंगे, क्योंकि VLOOKUP जब यहाँ पे अपनी सर्च करेगा एम्प्लॉय आईडी की, तो उसके बाद अगर वो ढूंढ लेता है उस चीज़ को, उसके बाद आपको ही तो डायरेक्शन देनी है कि कौन से अब कॉलम में जाए वो, क्योंकि चीज़ ढूँढने के बाद हमारा जॉब खत्म नहीं होता, ये चीज़, इसीलिए हमें इन चीज़ों का ध्यान रखना है। मतलब column number is very important. अब क्वेश्चन ये आता है कि भाई ऑब्वियसली मैं हर सेल पे तो जाके VLOOKUP यूज़ नहीं करूँगा, मैं फॉर्मूला ड्रैग करूँगा। कल भी हमने ऐसी ही एक्सरसाइजेस की थी एक एक सेल में, वो तभी मैं आपको वो एक्सरसाइजेस करवाई थी ताकि आपका थोड़ा सा माइंड उस तरफ डेवलप हो जाए कि ड्रैगिंग किस तरह हम करते हैं, फॉर्मूलेस को बिल्ड करके और ऑटोमेशन करते हैं। तो यहाँ भी मैं इसको ड्रैग करूँगा, लेकिन होगा क्या, आपके मोस्टली आंसर आ जाएँगे और एक आध आंसर मिस भी हो जाएगा। अब हंड्रेड एन ए क्यों आ रहा है, क्या हंड्रेड अवेलेबल नहीं है यहाँ पे? बिल्कुल है, लेकिन क्यों नहीं आया, ये इंटरेस्टिंग है। और वन ज़ीरो सेवन कैसे आ गया फिर, मतलब आधा फंक्शन चल रहा है आधा नहीं चल रहा है, ऐसा क्यों? उसका रीज़न ये है, अगर आप ध्यान से इस फॉर्मूले को देखो, एफ टू अगर आप इस फॉर्मूले पे क्लिक करो, मैं एफ टू करता हूँ, एफ टू मैंने आपको बताया था सेल्स को हाईलाइट कर देता है, तो आपके ये सेल हाईलाइट हो गया, आप देख रहे हो ये एक ये सेल हाईलाइट हो गया और एक ये हो गया। अब ये दिख नहीं रहा एक्चुअली ना, फॉर्मूले ने इसको थोड़ा सा हाइड कर रखा है, तो ये कई बार हमें ज़रूरी होता है देखना क्रिस्टल क्लियर। तो उसके लिए हम क्या करते हैं फिर, अब क्योंकि ये फॉर्मूला जब आप एफ टू करते हो तो थोड़ा सा शिफ्ट हो जाता है इस तरफ लेफ्ट साइड और पीछे का सेल क्लियरली नहीं दिख रहा है, तो ऐसी कोई सिचुएशन आपकी आ जाती है कि भाई <clears throat> एफ टू करते हुए फॉर्मूला आपका सेल का स्पेस ले रहा है, तो आप ऐसा कर सकते हो कि उस पूरे कॉलम को सिलेक्ट करके उसको लेफ्ट लाइन कर, उससे क्या होगा, जैसे आप इसको करोगे, अब मैं जब इस पर एफ टू करूँगा, अब आप देखो आपको वो क्लियर दिखेगा, ये अब फॉर्मूला उस तरफ शिफ्ट हो गया और मेरा ये सेल और ये सेल, आई थिंक इस टेबल में दो ही चीज़ें हाईलाइट हो रही हैं, uh, दो ही सेल हमने मतलब सेल कह लो या रेंज कह लो सिलेक्ट की हैं, तो वो दो ही आपको uh, वो, uh, वही सेल्स आपको सिलेक्ट करके दिखा रहा है कि भाई आपके फॉर्मूले में ये चीज़ें यूज़ हो रही हैं। बाकी तो कांस्टेंट है, टू ज़ीरो तो कांस्टेंट है, वो तो वो हाईलाइट नहीं कर सकता, राइट। तो इससे पहले तो ये चेक हो जाता है कि भाई आपका फॉर्मूला जो है वो चल रहा है या नहीं चल रहा है। तो अगर नहीं चल रहा है तो उसके पीछे आपके सिलेक्शन का तो कोई रॉन्ग सिलेक्शन का तो कोई रीज़न नहीं है कि आपने भाई कुछ रॉन्ग सिलेक्ट कर दिया हो, ठीक है। तो एफ टू हम हमेशा करते हैं जब भी आपका एरर आता है फॉर्मूले में, या एरर नहीं भी आता है, आप किसी को ये फाइल भेज रहे हो, आप इसको पहले एफ टू करके एक बार प्रॉपरली चेक कर लो रैंडमली डिफरेंट डिफरेंट सेल्स पे, क्योंकि मैं आपको ऐसी भी सिचुएशन दिखाऊंगा जहाँ पे आंसर आएगा लेकिन वो गलत होगा। तो मोस्टली हमारा जो काम करने का स्टाइल है एक्सेल में वो ये होता है कि एरर आएगा तो ही हम नज़र मारेंगे, अगर एरर नहीं आता है तो हम ये सोचते हैं बाय डिफ़ॉल्ट कि फॉर्मूला सही चल रहा है, लेकिन वो गलत भी हो सकता है। इसीलिए एफ टू करके एक बार श्योर कर लें कि फॉर्मूला प्रॉपरली मूव हो रहा है कि नहीं। अब खैर इसमें तो प्रॉब्लम है क्योंकि एन ए क्लियर कट आ रहा है, लेकिन अब देखते हैं क्या एरर है। अब तो मैं यहाँ पे इसको एफ टू करता हूँ या क्लिक करता हूँ जो भी है। अब आपके सामने यहाँ पे आपको कुछ पिक्चर देखना शुरू हो जाएगी कि हो क्या रहा है, ये टेबल आपका नीचे एक एक स्टेप मूव होता जा रहा है। और उसका रीज़न ये है कि भाई जब टेबल स्टार्ट हुआ था तो डी फोर था, पर एक्सेल का तो रूल है, अब डी फोर डी फाइव हो गया, अगर डी फाइव हो गया तो आपका स्टार्टिंग पॉइंट चेंज हो गया। उसी तरीके से आपका एफ थर्टीन भी एफ फोर्टीन हो गया, नीचे भी एक रो बढ़ती जा रही है। उसी तरीके से अगर आप ध्यान से देखो वन जीरो वन भी चेंज हो गया, one zero one, one zero eight हो गया। अब कुछ चीज़ें आपकी फेवर में चल रही हैं, कुछ चीज़ें नहीं, जैसे कि एम्प्लॉय आईडी 101 से 108 होना चाहिए था, बिल्कुल होना चाहिए था, तो वो तो हो गया क्योंकि के नाइन को एक्सेल ने के टेन कर दिया एज अ रूल। लेकिन ये नहीं चेंज होना चाहिए था एक्चुअली में, क्योंकि टेबल फ्रीज ही रहना चाहिए, टेबल नहीं मूव होना चाहिए। बट एनीवेज आगे बढ़ते हैं। तो इस टेबल में अब VLOOKUP आपका 108 चेक कर रहा है और वो वैल्यू फाइंड आउट कर रहा है और आपको वो वैल्यू रिटर्न कर रहा है, ठीक है ना। उसके बाद आप इस सेल में आते हैं और आप एफ टू करते हैं। अब आप देखो एक रो और वो नीचे आ गया, ऑब्वियसली क्योंकि वो हर एक रो नीचे बढ़ती जाएगी ना, जो हम हमने रूल सीखा था, और ये भी बढ़ता जाएगा। ये तो सही चल रहा है, इसमें हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये मूव होता जा रहा है। अब थोड़ा सा लकी है हम यहाँ पे क्योंकि टेबल मूव होने के बावजूद भी आपका 107 इस टेबल में एक्स, उसको VLOOKUP को मिल रहा है, और यही रीज़न है कि आपको VLOOKUP यहाँ पे आंसर रिटर्न कर रहा है। लेकिन जैसे ही वो 100 पे आया आपकी कहानी खराब होगी, क्योंकि 100 इसमें है नहीं, 100 आपका यहाँ पड़ा है जो इस टेबल में कैप्चर नहीं हो रहा है। तो आइडियली ये टेबल एक्चुअल में ऐसा रहना चाहिए, एम्प्लॉय आईडी कोई भी हो, टेबल नहीं मूव होना चाहिए, राइट। तो इसीलिए गाइस, इसीलिए ये आपका जो डी फोर है और जो एफ थर्टीन है, आपको इनको डॉलर्स लगा के फ्रीज करना होगा। ये एडजस्टमेंट अब हम करने जा रहे हैं ताकि फॉर्मूले में ये चैलेंज ना रहे। तो आप एक एक करके सारी चीजें सोचोगे अपने दिमाग में, के नाइन को पहले टारगेट लोगे। अब अगर आप मान के चलो मैंने ये सेल सेलेक्ट किया, आप भूल गए कि के नाइन क्या था, तो कोई बात नहीं, आप के नाइन पे क्लिक कर लो, आपको पता लग जाएगा ये पैरामीटर जो बोल्ड हो रखा है, जो बोल्ड है वही पैरामीटर है, तो आपको पता लग गया अच्छा लुकअप है ये। फिर ये हाईलाइट भी हो रहा है तो आप देख सकते हो। अब आपने यहाँ पे ये देखना है क्या इसको नीचे जाके के टेन होना है, के इलेवन होना है, के ट्वेल्व होना है, मतलब क्या आप चाहते हो? बिल्कुल चाहते हैं, तो आप इसको छोड़ दोगे, आप इसको टच नहीं करोगे बिकॉज एक्सेल इसे अपने आप इंक्रीमेंट करता जाएगा। के को छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, के को एज इट इज़ छोड़ दो क्योंकि हम लेफ्ट टू राइट फॉर्मूला ये चला ही नहीं रहे, तो के कभी चेंज होगा ही नहीं। फिर आप आओगे टेबल पे, आप जैसे यहाँ सेलेक्ट करोगे टेबल बोल्ड हो जाएगा। ये टेबल का स्टार्टिंग पॉइंट है। डी फोर डी फाइव बिल्कुल नहीं होना चाहिए, तो मैं इसको फ्रीज कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे एक डॉलर इंसर्ट कर दूँ। ये कॉलम को फ्रीज करने की जरूरत नहीं है क्योंकि नीचे जाते हुए कॉलम चेंज होगा नहीं। फिर मैं इसको फ्रीज कर दूंगा। ये कांस्टेंट एज इट इज रहेंगे, वो चेंज नहीं। फाइनली आपने अपनी टेबल के रो नंबर्स फ्रीज कर लिए, अब ये चेंज नहीं होंगे। के नाइन को आपने ओपन छोड़ा हुआ है क्योंकि वो चेंज होना चाहिए। तो फाइनली जब मैं इसको ड्रैग करूंगा तो मेरा आंसर आपको मिल जाएगा। और आप जब इस पे एफ टू करेंगे तो आप देखें ये तो मूव हो गया लेकिन ये मूव नहीं हुआ। तो डॉलर्स का यहाँ पर इस तरीके से हम यूज़ करते हैं। हमें देखना होता है कि फॉर्मूला फॉर्मूले में क्या चीज़ है जो हमें फ्रीज करनी है, क्या चीज़ है जो हमें फ्रीज नहीं करनी है, इस तरीके से। और ऑटोमेटिकली ये फॉर्मूला है, इसीलिए अगर आप कुछ चेंजेस भी इसमें करते हैं, जैसे सपोज़ मैं इसमें लिख देता हूँ एन ए, ऑटोमेटिकली फॉर्मूला आपका वो वैल्यू पिक कर लेगा, ठीक है ना। तो इसमें कोई चैलेंज नहीं है। इस तरीके से आपका फॉर्मूला ये डेवलप होता है। तो नेक्स्ट टाइम जब आप VLOOKUP लगाओगे तो इन चीज़ों का ध्यान रखोगे। अब एक स्टेप आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं कि अगर आपके पास एक से ज़्यादा हेडर हैं तो क्या, उसमें थोड़ा सा चैलेंज आएगा क्योंकि फिर उस चैलेंज को सॉर्ट आउट करेंगे। मैं इसकी कॉपी बनाता हूँ, राइट क्लिक करके create a copy, move to end, तो एक कॉपी बन जाएगी इसकी ये, और मैं इसका नाम दे देता हूँ टू। अच्छा, अब मैं यहाँ पे एक और हेडर डाल देता हूँ आपके लिए, नेम, ठीक है जी। अब जैसे कि हमने कल भी किया था कि जब आप कोई फॉर्मूला डेवलप करते हो तो हमारी कोशिश यही रहती है कि हम उसको लेफ्ट टू राइट और जहाँ भी जहाँ भी मतलब हमें उसको चलाना है हम उसको ईजिली चला सकते, राइट। सो यही चीज़ हम यहाँ पे करने जा रहे हैं। सो, अब प्रॉब्लम ये है कि अब देखो इसमें क्या होगा, इसको ध्यान से आपने समझना है। ये पुराने वाला ही फॉर्मूला है, मैं इसको लेफ्ट टू राइट मूव करके देखता हूँ पहले चलेगा कि नहीं, है ना। नीचे की तरफ तो चल ही रहा है, तो आपने देखा कि ये चल पड़ा, राइट। लेकिन अब जैसे मैंने आपको बताया था कि आंसर आने के बावजूद भी फॉर्मूला गलत हो सकता है। अब हुआ क्या, अगर आप इसको ध्यान से देखो, पहली चीज़ तो आपका लुकअप चेंज हो गया, 101 से हो गया मेल, क्योंकि के नाइन अब हो गया आपका एल नाइन, तो ये बहुत गलत है। इसका रीज़न मैं बताता हूँ। टेबल भी मूव हो गया, टेबल भी गलत हो गया, लेकिन आंसर फिर भी आ रहा है। तो क्या हो क्या रहा है? सबसे पहले तो रूल है कि जो VLOOKUP होता है उसमें लुकअप हमेशा आप उस चीज़ को यूज़ करते हो जो दोनों टेबल्स में यूनिक हो, रिपीट ना हो रहा हो, ठीक है। अब इसमें आपके VLOOKUP ने लुकअप बना दिया एल नाइन, क्योंकि लेफ्ट टू राइट मूव हुआ तो आपने के को फ्रीज किया नहीं था, वो के नाइन हो गया आपका एल नाइन, तो एल नाइन अब VLOOKUP ने मेल को पिकअप किया और यहाँ पे ढूंढना शुरू कर दिया इस टेबल में। अब मेल तो इसमें बहुत है, आपको क्या पता कि आप किस मेल की बात कर रहे हो, राइट। जैसे अब मैं यहाँ पे मेल कर देता हूँ, ये देखो ये तो अजय हो गया, आंसर हो गया ना गलत। एक्चुअल में आप 101 की बात कर रहे थे तो 101 भी मेल है, लेकिन इसका नाम है पुनीत, लेकिन यहाँ पे हो गया अजय। क्यों? क्योंकि VLOOKUP जब मेल सर्च करेगा उसको यहीं पे मेल मिल जाएगा और वो फिर यहाँ पे स्टॉप कर देगा, आगे क्यों जाएगा वो। इसीलिए लुकअप हमेशा उस वैल्यू को बनाते हैं जो रिपीट ना हो रही हो। अगर आपकी इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में एम्प्लॉय आईडीज भी रिपीट हो रहे हैं बार बार, किसी और बंदे का एम्प्लॉय आईडी भी 100 है या मैं कहता हूँ 101 है ये, और मैं एंटर मारता हूँ तो VLOOKUP हमेशा इसको ही उठाएगा क्योंकि पहले ये आ रहा है, तो ये एम्प्लॉय आईडी कभी भी पिक नहीं होगा। तो ये रॉन्ग चॉइस है, पहली चीज़ तो ये VLOOKUP वहाँ पे लगेगा ही। उसके तरीके हैं वैसे, मतलब रेपिटेशन को हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं, लेकिन अभी वो ज़रा थोड़ा लेक्चर दूर है। अभी आप बेसिक रूल्स VLOOKUP के समझ लो। रेपिटेशन में we never use, so lookup value in VLOOKUP should be unique and available in both tables. Obviously अगर मैं इस अगर मैं यहाँ से एम्प्लॉय आईडी उड़ा दूँ, मान के चलो यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी है ही नहीं, तो आप भाई 101 को कहाँ ढूंढोगे? तो वो दोनों टेबल्स में होगा तभी तो रिलेशनशिप बनेगा, राइट। तो लुकअप हमेशा वही होता है जो यूनिक हो और दोनों टेबल्स में हो, नहीं तो ढूंढेंगे कैसे? एक चीज़ तो चाहिए ना हमें। तो इसी तरीके से आपको अपना टेबल अब डिज़ाइन करना है, क्योंकि अब लेफ्ट टू राइट भी जा रहे हैं। तो सबसे पहले हमने के नाइन पे फोकस करना है। के नाइन हमेशा के नाइन ही होना चाहिए लेफ्ट टू राइट। चाहे मैं स्टेटस ढूंढ रहा हूँ, चाहे मैं नेम, उस बंदे का नाम ढूंढ रहा हूँ, है तो वो वन ज़ीरो वन ही, सीधी सी बात है। और नीचे जाते वो वन ज़ीरो एट हो जाएगा, तो मतलब नीचे जाते रो चेंज हो जाए अच्छी बात है, लेकिन लेफ्ट टू राइट जाते के चेंज ना हो, क्योंकि फिर लुकअप ही चेंज हो जाएगा, ये उठ, उठा के यहाँ पहुँच जाएगा लुकअप, और हमने देख ही लिया कि उससे क्या प्रॉब्लम्स होती हैं। इसीलिए मैं इसको यहाँ पे डॉलर लगा दूँ के में, क्योंकि अब लेफ्ट टू राइट भी जाना है तो वो के को चेंज ही नहीं करेगा। और नाइन तो आपको पता है वैसे ही चेंज नहीं होगा क्योंकि हम लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं, ठीक है। आप एक और इंपॉर्टेंट चीज़, आप भाई आपका टेबल भी चेंज नहीं होना चाहिए, क्योंकि लेफ्ट टू राइट आपने देखा ये डी को ई कर देगा, एफ को जी कर देगा, तो यहाँ भी आपको इसको फ्रीज करना होगा इस तरीके से। तो अब मैं कॉलम भी फ्रीज कर दूंगा। पहले ये रिक्वायरमेंट नहीं थी क्योंकि पहले हम लेफ्ट टू राइट नहीं जा रहे थे, करने को मैं वहाँ भी फ्रीज कर सकता था, कोई प्रॉब्लम नहीं, बट वो रिक्वायर्ड नहीं था, जैसे मैंने कल भी आपको बताया, ठीक है। लेकिन यहाँ पे है। बाकी टू कॉमा जीरो को तो आप कुछ नहीं कर सकते, वो तो कांस्टेंट है। तो अब जब मैं इसको ड्रैग करूंगा यहाँ पे और इसका आंसर मैं चेक करता हूँ कि इसका आंसर अब क्या आ रहा है। आंसर इसका मेल आ रहा है। एक बार एफ टू करके चेक कर लेंगे कि भाई रेफरेंस ठीक है, टेबल बिल्कुल सही है। आप देखो मूव नहीं हुआ। लास्ट टाइम ये कुछ ऐसा दिख रहा था आपको अगर याद हो, राइट। तो और भी अगर हेडर होते तो ये ऐसे ऐसे जाते जाते ऐसे, मतलब पूरा टेबल ही हिल जाता। अब टेबल फ्रीज है, एम्प्लॉय आईडी भी आप देखो, आप वन जीरो लुकअप आपका वन जीरो वन ही पिक हो रहा है, ये सब ठीक है। तो रह क्या गया एक्चुअल में, वो मेल इसलिए दे रहा है क्योंकि हमें कॉलम नंबर चेंज करना होगा, क्योंकि आप अब आपको नेम चाहिए, नेम आपको फाइंड आउट करना है इस टेबल में, वो थर्ड कॉलम पे, वो सेकंड कॉलम पे नहीं। एक बार जब भी आपने कर लिया और आपके डॉलर्स पक्के सेट हो गए, आप यहाँ से उठा के इस फॉर्मूले को सीधा ड्रैग कर दोगे, ठीक है। अब इसमें आपके सामने और भी हेडर हो सकता है, आपके पास दस ऐसे हेडर्स हो। जैसे मैं सपोज यहाँ पे इसी शीट में हेडर्स बनाता हूँ, इसको डिलीट कर लेते हैं। अच्छा, फटाफट से शॉर्टकट कीज कुछ आपको लिख के दे देता हूँ। पूरा कॉलम सेलेक्ट करना हो जैसे मैं कर रहा हूँ, ये कंट्रोल स्पेस बार, रो पूरी सेलेक्ट करनी हो कुछ आपने, अब जैसे ये पूरी इस रो में बहुत कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे, ये यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, है ना, और रेंडमली लिखा हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे, तो क्या आप एक एक सेल सेलेक्ट करोगे? इससे अच्छा है पूरी रो सेलेक्ट करो, शिफ्ट स्पेस बार, कॉलम के लिए कंट्रोल स्पेस बार, रो के लिए शिफ्ट स्पेस बार और मारो delete, shift space bar, shift space bar, ठीक है। तो शिफ्ट और स्पेस बार आप जब करोगे ये होगा रो सिलेक्शन, करने से पता लग जाएगा आपको। कंट्रोल स्पेस बार ये करेगा आपका कॉलम सिलेक्शन, इस तरीके से। ओके, अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, आ, कुछ और मैं हेडर्स बना रहा हूँ। जैसे मैं कहता हूँ सब्जेक्ट वन, सब्जेक्ट, काफ़ी सारे मैं सब्जेक्ट लिख रहा हूँ, ठीक है। और इसको कट करके लेट्स से यहाँ पे कहीं पे लिख देते हैं, ठीक है। और मैं ये सब डिलीट कर देता हूँ। इस फॉर्मूले को मैं एज इट इज छोड़ रहा हूँ। और यहाँ पे हम कुछ मैं नंबर्स जनरेट कर रहा हूँ, इस पूरे सेल, आप पूरे टेबल को सिलेक्ट करके फॉर्मूले बार में equals to rand between use कर सकते हैं। Random numbers between ten and fourteen, ये सिर्फ इसी काम आता है डमी, बाकी इस फॉर्मूले का कोई यूज़ नहीं है। कंट्रोल एंटर, इससे क्या होता है, कंट्रोल एंटर करना ज़रूरी है। ये कुछ रैंडमली नंबर दे देगा उन नंबर्स के बीच में जो आप देते हो, तो ये ऐसी डेमोस के लिए यूज़ हो जाता है, जैसे मैंने अभी फटाफट डेटा बना लिया, अदरवाइज इसका कोई यूज़ नहीं है। तो लर्निंग पर्सपेक्टिव से नॉट इंपॉर्टेंट, यूजलेस। अब आते हैं यहाँ पे सब्जेक्ट टू, सब्जेक्ट थ्री, सब्जेक्ट, ठीक है जी, बन गया आपका। ये आपको अब सारा कुछ चाहिए यहाँ पे। तो अब हम क्या करेंगे, एज यूजुअल हमें ये सारी वैल्यूज चाहिए इस टेबल से चाहिए, जो हमारा ये पूरा टेबल यहाँ पड़ा है, ठीक है। और वही हमारा अप्रोच रहेगा कि हम फॉर्मूले को लेफ्ट टू राइट ड्रैग करके अपने आंसर्स लेके आ जाएं। अब यहाँ पे मैं कुछ आपको दिखाने जा रहा हूँ। देखो सबसे पहले तो ये है क्योंकि टेबल बढ़ गया है तो आप यहाँ तक इसको छोड़ नहीं सकते, इसको यहाँ तक जाना है, क्योंकि हमें ये subject one, subject two, subject three, सब सब्जेक्ट फोर ढूंढने हैं, तो वो टेबल में कवर होंगे तभी तो आप बता पाओगे कि भाई उस टेबल में इस कॉलम पे जाना है। तो मैं इसको बढ़ा रहा हूँ, ठीक है। ये मैंने डायरेक्ट इसको खींच दिया ऐसे, कल भी बताया था आपको ये मैंने। वो टेबल आप देखो ऑटोमेटिकली आपका डी फोर से के थर्टीन हो गया। आप यहाँ पे भी टाइप कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। बाकी सब सेम रखा है मैंने और कुछ नहीं किया, टेबल बढ़ा दिया बस। और वो फ्रीज तो पहले से ही है तो प्रॉब्लम वैसे ही नहीं आएगी आपको। अब इसके बाद मैं इसको लेफ्ट टू राइट ड्रैग करूंगा और आपको पता है कि आंसर सब में सेम आएगा, है ना। तो एक एक करके मैं इसके कॉलम चेंज करने जा रहा हूँ, इंडेक्स मतलब, बाकी सब तो सेम है। तो ये थ्री हो गया क्योंकि नेम है, ये सब्जेक्ट वन हो गया, ये हो गया फोर, ये हो गया सब्जेक्ट टू, ये क्या हो गया फाइव, फिर ये हो गया आपका सिक्स, फिर ये हो गया सेवन। अब बात ये है, ये इतना काम जो ये आपने अभी किया, एक एक सेल पे जाके कॉलम चेंज किए, ये वैसे इतना टाइम कंज्यूमिंग तो नहीं है, लेकिन अगर पच्चीस तीस हेडर्स हों तो शायद टाइम लग भी सकता है, नहीं भी लग सकता है, हो सकता है आपकी स्पीड अच्छी है। लेकिन पॉइंट ये है कि जब आप एक्सेल बहुत अच्छे तरीके से समझ आते हो तो आप एक एक दो दो सेकंड के प्रोसेस को भी आपको वो फ्रस्ट्रेट करना शुरू कर देता है, क्योंकि फिर आपका लेवल इतना अच्छा हो जाता है कि आप कहते हो यार ये क्यों कर रहा हूँ मैं मैनुअली, आप उसके ऑटोमेटिक मेथड्स ढूंढना शुरू कर देते हो कि ऑटो मोड पे चले सब कुछ। अब इसमें मैं फ्रस्ट्रेट हुआ हूँ क्योंकि मुझे हर कॉलम पे जाके उसका कॉलम नंबर चेंज करना पड़ रहा है। ये अलग बात है कि ठीक है एक बार मुझे टाइम लगा, लेकिन उसके बाद मुझे बस ये फॉर्मूला ड्रैग ही तो करना है, लेकिन वो एक बार भी क्यों लगा ये इशू बन जाए, ठीक है। उसके लिए हमारे पास सोल्यूशन है एक बहुत अच्छा। वो सोल्यूशन क्या है, मैं इस फॉर्मूले को डिलीट कर रहा हूँ पूरे को, पहले वाला फॉर्मूला रखा हुआ है। अब आप ध्यान से देखो आपके कॉलम नंबर टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन ऐसे चल रहे हैं ना। ये आपका कॉलम नंबर टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, सिक्स है। ये सिर्फ मैं वैसे समझाने के लिए लिख रहा हूँ, राइट। तो क्या हम कुछ ऐसा नहीं कर सकते कि यहाँ पे मैं टू लिख दूँ, मान के चलो, और इसको ड्रैग कर देता हूँ। ये तो आपको पता है फिल सीरीज, हम इसको यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। मैं ये क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि मेरा प्लान ये है कि इनको लिखने के बाद, इनको लिखने के बाद मैं इस टू को चेंज कर दूंगा। ये जो टू मैनुअली लिखा हुआ है मैंने, इसको उठा के मैं कहूंगा कि आप आई ट्वेंटी की थ्री साथ आई आई ट्वेंटी थ्री के साथ लिंक हो जाओ, क्योंकि आई ट्वेंटी थ्री में भी टू ही पड़े। तो फर्क कहाँ आया, फर्क ये आ गया आई ट्वेंटी थ्री फॉर्मूला बन गया। तो एक्सेल गोल्डन रूल अप्लाई हो जाएंगे इस पे। पहले कांस्टेंट था इसलिए आप कुछ कर नहीं सकते थे। अब जैसे ये formula left to right move होगा, आई ट्वेंटी थ्री जे ट्वेंटी थ्री हो जाएगा एज अ रूल, और जे ट्वेंटी थ्री में उसको ऑटोमेटिकली थ्री मिल जाएगा। फिर वही जे ट्वेंटी थ्री के ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, फिर वही के ट्वेंटी थ्री एल ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। तो होगा क्या कि ये सारे के सारे हेडर्स ऑटोमेटिकली three four five six seven eight pick करना शुरू कर दें। आप देख सकते हो अगर मैं यहाँ पे एफ टू करूँ, एफ टू करना ज़रूरी है, चेक करना ज़रूरी है। वन ज़ीरो वन ये टेबल हो गया आपका पूरा, और ये देख थ्री आपका सिलेक्ट हो गया। उसी तरीके से जब आप यहाँ जाओगे, यहाँ पे जाओगे तो ये आपका फाइव हो जाएगा और ये आपका टेबल हो। इस तरीके ऑटोमेटिक चीज़ें चेंज हो रही हैं। कॉलम नंबर आपका डायनामिक बन गया, अब कोई मैनुअल काम रहा ही नहीं। Two three four five six seven तो एक मिनट में बन गया फिल सीरीज के थ्रू। लेकिन हाँ एक चीज़ है, आप इसको नीचे नहीं ड्रैग कर सकते अभी, क्योंकि अगर आपने नीचे ड्रैग किया ये एरर देगा। क्यों? क्योंकि भाई अब टू थ्री हो गया ना, नीचे की तरफ मूव होना शुरू हो गया, तो आपको थोड़ी सेटिंग करनी पड़ेगी, बिकॉज कॉलम नंबर तो टू ही होना चाहिए। अगर मैं स्टेटस की बात कर रहा हूँ, स्टेटस चाहे वन ज़ीरो वन एम्प्लॉय आईडी का हो चाहे वन ज़ीरो एट का हो, सारे ही कॉलम नंबर टू से आएंगे। तो आप यहाँ पे इसको फ्रीज कर दोगे, तो मैं इसको फ्रीज करने जाऊंगा और मैं कहूँगा, ओ सॉरी, ट्वेंटी थ्री को मैं फ्रीज कर दूंगा, क्योंकि ट्वेंटी थ्री नीचे जाते ट्वेंटी थ्री ही रहना चाहिए ये वाला, ठीक है। लेफ्ट टू राइट वो अपना आराम से जे ट्वेंटी थ्री के ट्वेंटी थ्री चलता रहेगा। तो फाइनली जब मैं इसको अब ड्रैग करूंगा मेरी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होगी इस छोटे से ट्रिक के साथ। अब चाहे मेरे पास तीस हेडर हैं चाहे पचास हेडर हैं, मुझे चैलेंज नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन ये भी कुछ ही हद तक कामयाब है क्योंकि इसमें बहुत बड़ा लूप होल है, और वो लूप होल ये है, इसकी क्या गारंटी है कि ये two three four five six seven eight ही होगा। ये जिगजैग ऑर्डर में भी तो हो सकता है, मतलब ये भी तो हो सकता है, और ये होता है प्रैक्टिकली अगर देखा जाए। अभी टू थ्री फोर क्यों चला मेरा, क्योंकि मैंने ये इमेजिन किया कि जिस तरह से प्राइमरी टेबल में हेडर्स चल रहे हैं उसी सीक्वेंस में ये वाले हेडर्स चल रहे हैं, तो इसीलिए आंखें बंद करके हमने two three four five six की सीरीज बना दी। बट मान के चलो आपको डेटा बनाना है और उस डेटा में पहले नेम है और फिर यहाँ पे कहीं पे स्टेटस है, तो ये चेंज हुआ क्या? नहीं हुआ ना। ये कब चेंज होगा? जब आप यहाँ पे इसका कॉलम नंबर सही डालो, स्टेटस दूसरे कॉलम पे, जब तक आप यहाँ दो नहीं लिखोगे ये चीज नहीं होगा, और ये चैलेंज है। तो नेचुरली बात वही आ गई घूम फिर के कि अगर मेरे पास रैंडमली ये इधर से उधर हेडर्स हैं, शफल हो रखे हैं, तो मुझे इनके कॉलम ढूंढने में और इनको टाइप करने में भी तो टाइम लगेगा। उसको ऑटोमेट करेंगे तो ही एक्चुअल में फॉर्मूला डायनामिक बनेगा, जब हमें कुछ मैनुअली करना ही नहीं होगा, ठीक है ना। अब जैसे मैं ये कहता हूँ कि यह, अ, यहाँ पे आपका नेम है और यहाँ पे सब्जेक्ट, अ, सब्जेक्ट थ्री है, मान के चलो कोई सीक्वेंस बना हुआ है और ये टू है और यहाँ पे स्टेटस है, तो सारा चेंज हो गया, और यहाँ पे सब्जेक्ट फोर है और ये है आपका सब्जेक्ट फाइव और इसके बाद आपका सब्जेक्ट वन रह गया, राइट। अब भाई इनके कॉलम नंबर लिखने में भी तो टाइम लगेगा, तो मैनुअल काम तो रहा नहीं ना। अगर मैं इस पे इसी अप्रोच को दोबारा यूज़ करूँ तो पहले मैं नेम का कॉलम ढूंढूंगा, क्या है थ्री, सब्जेक्ट थ्री पे ढूँढने जाओगे, ऊपर देखोगे, अपनी इजी इजीनेस के लिए आपने पहले यहाँ पे नंबर लिख लिए, अच्छी बात है, इसे जल्दी जल्दी पता लग जाएगा, नहीं तो ये नंबर भी नहीं नहीं लिखे होंगे तो और मुश्किल होगी, फिर एक एक करके मैनुअली काउंट करना पड़ेगा क्या कॉलम है, राइट। तो सब्जेक्ट थ्री हो गया सिक्स, सब्जेक्ट टू हो गया टू, फिर स्टेटस, ठीक है, ये सब्जेक्ट टू सॉरी सब्जेक्ट टू है फाइव, राइट। देख रहे हो आप, टाइम लग रहा है और यही टाइम तो हमें बचाना है। कितना अच्छा हो अगर ये हेडर्स भी खुद आ जाए, फिर मेरा काम सुपर डायनामिक। मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि मैं यहाँ कुछ ऐसा फॉर्मूला लगाऊं वो खुद ही मुझे थ्री सिक्स फाइव टू देना शुरू कर दे। थ्री फाइव सिक्स टू है क्या? इन हेडर्स की, आपके अपने टेबल के हेडर्स की इस प्राइमरी टेबल में पोजीशन। मैं थ्री क्यों लिख रहा हूँ? क्योंकि वन टू थ्री नेम आपका तीसरे नंबर पे है, तीसरा कॉलम है इस टेबल का। तो इसी को करने के लिए, इसी चीज को ऑटोमेट करने के लिए हमारे पास एक फंक्शन है जिसको हम कहते हैं मैच। मैच का क्या काम होता है? मैच का काम ये होता है कि पोजीशन ढूंढ के लेके आए, सिर्फ पोजीशन। रिमेंबर, ये VLOOKUP की तरह नहीं है कि कुछ भी ढूंढ सकता है, यानी टेक्स्ट भी ढूंढ सकता है, नंबर भी ढूंढ सकता है। मतलब VLOOKUP में तो अगर आपको एम्प्लॉय आईडी का नाम देखना है तो आप नाम देख सकते हो, अगर आपको नेम के अगेंस्ट मार्क्स देखने हैं VLOOKUP में वो भी आप देख सकते हो। तो VLOOKUP नंबर भी रिटर्न कर देता है, टेक्स्ट भी रिटर्न कर देता है, लेकिन मैच ऐसा नहीं करता क्योंकि पोजीशन कभी टेक्स्ट हो सकती है, नहीं हो सकती। Match always returns a number, मतलब एक न्यूमेरिक नंबर। जैसे हमारे पास टेबल पड़ा है, पुनीत, अजय, अमन, मैट, ये पड़ा हुआ है, ठीक है, ये एक टेबल पड़ा हुआ है। ये टेबल वर्टिकल भी है और मैं इसको हॉरिजॉन्टल भी बना लेता हूँ। कॉपी किया है इसको, पेस्ट स्पेशल ट्रांसपोज कर दिया। मान के चलो इस पे बाद में आएंगे, पहले आपका टेबल है वर्टिकल, आपको ढूंढना है कि भाई मैट की क्या पोजीशन है, मतलब वन है, टू है, थ्री है, फोर है, क्या है। कैसे करोगे आप? VLOOKUP नहीं आप इसमें यूज कर सकते हो, क्योंकि मैं ये नहीं ढूंढ रहा हूँ कि मैट का स्कोर क्या है या मैट का एम्प्लॉय आईडी क्या है, स्टेटस क्या है। मैं मैट की पोजीशन की बात कर रहा हूँ और पोजीशन के लिए मैच फंक्शन यूज होता है। तो आप लगाओ मैच, कितने पैरामीटर? तीन। कौन कौन से? अब आपको देखो मिलते जुलते पैरामीटर दिखेंगे, हेल्प मिलेगी आपको। lookup वैल्यू क्या ढूंढना है? मैट। टेबल एरे इस पे आ जाता है, lookup एरे एक ही बात है। टेबल सेलेक्ट करो अपना, मैच टाइप जैसे उसमें रेंज टाइप आता है, लेस देन ढूंढना है, एग्जैक्ट ढूंढना है, ग्रेटर देन ढूंढना है। लेस देन ग्रेटर देन पे बाद में आएंगे, एग्जैक्ट मैच चाहिए मुझे मैट का, मतलब मैट ही चाहिए। जीरो फिनिश, तीन पैरामीटर डाल, पोजीशन आ गई। पुनीत कर दूँ, वन आ गया। अजय कर दूँ, फॉर्मूला चल रहा है, लेकिन वो क्या रहा है आप ध्यान से देखो, आपको रो नंबर पता लग रही है उनकी या पोजीशन। रो नंबर इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि टेबल वर्टिकल चल रहा है ना, तो आप ये थोड़ी कह सकते हो कि अजय की पोजीशन नंबर टू है, अजय, अजय, अजय का रो नंबर सॉरी कॉलम नंबर टू है विच इज़ रॉन्ग अगर आपको डिफाइन करना हो कि ये पोजीशन वर्टिकल है या हॉरिजॉन्टल है, आप वर्टिकली बोलोगे ना बिकॉज़ आपका टेबल वर्टिकली जा रहा है, क्योंकि हॉरिजॉन्टल तो ऐसे हो गया, ऐसे तो टेबल नहीं चल रहा है राइट अब इसी केस को हॉरिजॉन्टल लेके देखते हैं, ये वाला, या मैं कहता हूँ इसी को उठा लो आप, इसी से क्लैरिटी मिल जाएगी। ये टेबल मैंने उठा लिया। सो, इस टेबल को कॉपी करके लेके चलते हैं। मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। डिफरेंट टेबल ले रहा हूँ मैं इस बार। आप देखो मैं यहाँ पे आपको ये बोल रहा हूँ कि मुझे बताओ कि नेम की पोजीशन क्या है इस हॉरिजॉन्टल टेबल में। इस हॉरिजॉन्टल टेबल ठीक है? तो आप कैसे जाओगे? आप बोलोगे मैच लुकअप क्या है? नेम टेबल हो जाएगा ये वाला। सिंपल एग्जैक्ट मैच तो मैच हॉरिजॉन्टल पे भी चलता है और वर्टिकल पे भी चलता है। VLOOKUP से वर्टिकल चलता है ठीक है? VLOOKUP तभी चलता है जब लुकअप नीचे की तरफ़ जा रहे हो। तो मैच ने आपका पोजीशन दे दिया। पोजीशन कह लो या कॉलम नंबर कह लो। अब मैं रो नंबर क्यों नहीं कह रहा हूँ? क्योंकि भाई रो नंबर तो सबकी सेम है। आप ये थोड़ी कह सकते हो कि row number of a name in this table is three गलत हो गया ना? कॉलम नंबर कॉलम नंबर थ्री हो गया। तो यानी अगर मैं यहाँ सब्जेक्ट वन कर दूँगा तो क्या होगा? तो कॉलम नंबर सब्जेक्ट वन का आ जाएगा। स्टेटस कर दूँगा तो क्या होगा? स्पेलिंग सेम होनी चाहिए, याद रखना। नहीं तो एरर आ जाएगा। टू आ गया। ऑटोमेट हो गया आपका टास्क, आप देख रहे हो। यही तो चाहिए था VLOOKUP में कि हेडर के अकॉर्डिंग ये अपने आप चेंज होते रहे। अब यहाँ पे अगर आप सब्जेक्ट फाइव कर दोगे तो मैच सब्जेक्ट फाइव को भी ढूंढ लेगा। अगर आप यहाँ पे सब्जेक्ट स्पेस फाइव कर दोगे तो गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि सब्जेक्ट स्पेस फाइव डिफरेंट है। मैच में एक रूल है कि ये you can not select more than one column if table is vertical और same way you can not select more than one row if table is horizontal. मतलब मतलब ये है, हो सकता है आपके पास यहाँ पे टेबल में कुछ नंबर्स पड़े हों ऐसे, और हो सकता है क्योंकि आपको VLOOKUP की आदत पड़ी है तो आप बोलो कि भाई जे फोर को ढूंढना है इस टेबल में, ये गलत हो जाएगा। रूल कहता है एक ही कॉलम और वही कॉलम जिसमें वो वैल्यू पड़ी है, बस एरर, दो कॉलम नहीं सिलेक्ट कर सकते आप। उसी तरीके से हो सकता है आप कहो कि भाई यार चलो ठीक है वैसे ही कर लेते हैं, ब्लैंक तो है, क्या फ़र्क पड़ता है, हैं? दो रोज आ गई, गलत है, नहीं चलेगा, एक ही रो और वही रो जिस पे वैल्यूज पड़ी। और सीधी सी बात है, अगर मेरे पास यहाँ पे एक नाम पड़ा है अजय और यहाँ पे पड़ा है इसका स्टेटस और लेट्स से ऐसे, और ये उसके स्कोर्स हैं, तो भाई इसकी पोजीशन जब आप ढूँढने निकलोगे, पहली चीज़ तो ये रूल ये कहता है दो टेबल नहीं सिलेक्ट करोगे, दो रोज, तो यहीं पे क्वेश्चन आना ही नहीं चाहिए आपके माइंड माइंड में कि टेबल मैं किस तरह से सिलेक्ट करूँ, पूरा करूँ नहीं करूँ, करना ही नहीं है, बात खत्म।
दूसरा क्वेश्चन ये आ सकता है कि टेबल कौन सा सिलेक्ट करूं, ये वाला या ये वाला, है ना। तो इसमें भी बहुत क्लैरिटी है, आप इसको क्यों सिलेक्ट करोगे जब आपको सब्जेक्ट फाइव ढूंढना है, राइट। सब्जेक्ट फाइव ढूंढना है, सब्जेक्ट टू ढूंढना है, नेम ढूंढना है, तो सिलेक्शन तो आप वही करोगे ना जहाँ पे वो वैल्यू पड़ी है, ये तो कॉमन सेंस। तो इसीलिए G six to N six बिल्कुल हम सिलेक्ट करेंगे नहीं। उसी तरीके से यहाँ पे है, मैं क्यों कहूँगा कि भाई आप अजय को ढूंढो इस टेबल में, ये कोई बात हुई बताओ, ये तो देखने से पता लग रहा है ये गलत है, है ना। तो टेबल वही सिलेक्ट करते हैं जहाँ पे हमारी टारगेट वैल्यूज पड़ी हो। तो मैच क्या करता है, मैच रिटर्न कर देता है आपको पोजीशन टेबल के अकॉर्डिंग, एक्सेल के अकॉर्डिंग नहीं। मतलब आप सोचो कि ये अजय जो है ये मुझे रिटर्न करेगा, अज-, मैंने बोला था रो नंबर तो नाइन रिटर्न कर देगा बिकॉज अजय नाइन नंबर पे नहीं, वो इस टेबल जहाँ से आपने टेबल स्टार्ट किया है वहाँ से वो रिटर्न करेगा। अब इसमें एक और चीज़ है, गलती से अगर आप ये टेबल इस तरह से सिलेक्ट कर दोगे तो ये फिर यहाँ से स्टार्ट करना शुरू कर देगा पोजीशन, तो फिर पुनीत की पोजीशन एट आ जाएगी, वन नहीं आएगी, क्योंकि आपने यहाँ से सिलेक्ट किया है, यहाँ से ऐसे। तो टेबल सिलेक्शन भी बड़ा इंपॉर्टेंट मुद्दा है, सही टेबल सिलेक्ट करना है। तो यही चीज़ यहाँ पे हम यूज करेंगे। ये मैनुअल प्रोसेस था, ये क्यों करना है? आप क्या करोगे, आप बोलोगे भाई मैं यहाँ मैच लगाऊंगा, अपने नेम को जो मेरा अपने टेबल का नेम है उसको ढूंढने निकलूंगा इस टेबल। अब कुछ लोग क्या होते हैं कि जब वो यहाँ से सेशन लेके जाते हैं, असाइनमेंट्स पे काम करते हैं और मुझे अगले दिन बताते हैं कि ये इशू आया है, तो मैं क्या देखता हूँ उनका एक ये कॉमन सा एक ये बड़ा मिस्टेक होता है। अब क्या कर रहे होते हैं, वो लुकअप में ये वाला नेम उठा रहे होते हैं और फिर मैं उनसे पूछता हूँ ये नेम क्यों उठाया यहाँ से, तो उनका जवाब होता है कि क्योंकि हमें नाम चाहिए, एम्प्लॉय आईडी का नेम ढूंढना है तो हमने नेम उठा लिया। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर इतनी मेहनत करके मेन टेबल में आपने नेम ढूंढ ही लिया है तो मैनुअली लिख दो ना, मेन टेबल में थोड़ी जाना है। मेन टेबल तो हमें नहीं पता मेन टेबल में नेम कहाँ पड़ा है। इसमें अगर सौ हेडर्स हैं तो मैं क्या यहाँ पे ऐसे ढूंढ रहा हूँ कि वो नेम कहाँ है, उसको सिलेक्ट करूंगा? नहीं, आपको अपना नेम ढूंढना है। और एक और दूसरा पॉइंट ये है कि अगर आप ये वाला नेम उठाओगे, ठीक है ना, तो एफ फोर सिलेक्ट कर लिया। अब जब आप लेफ्ट टू राइट इसको ड्रैग करोगे, एफ फोर क्या हो जाएगा, जी फोर। जी फोर में क्या पिक हो रहा है, सब्जेक्ट वन। आपको सब्जेक्ट वन चाहिए क्या? आपको तो अपना हेडर चाहिए ना, इसीलिए आप अपने टेबल से हेडर उठाओगे कि मुझे नेम को ढूंढना है, कहाँ ढूंढना है, वो पड़ा है आपकी प्राइमरी टेबल में। ये देख रहे हो आप, एक ही रो मैंने सेलेक्ट किया है, ठीक है। VLOOKUP का टेबल और मैच का टेबल सेम होगा स्टार्टिंग और एंड पॉइंट की टर्म्स में, मतलब VLOOKUP का भी कॉलम डी है और एंड पॉइंट है के, मैच का भी यही होगा। ये अलग बात है कि VLOOKUP में तो मल्टीपल पूरा, पूरा, पूरा का पूरा टेबल हम सिलेक्ट करते हैं बिकॉज हमें VLOOKUP में नीचे सर्च करना होता है कहाँ है वो नाम, लेकिन मैच में वो सिर्फ उसी टेबल में एक सिंगल रो में जाएगा और ढूंढ के लाएगा कि भाई ये नेम कहाँ पड़ा हुआ है। मिल गया आपको? और आप देखो पुनीत भी आ गया, और बताओ, क्योंकि आई ट्वेंटी थ्री से लिंक है।
अब भाई मैं कहता हूँ मैनेजमेंट ने कहा नो नो स्टेटस सबसे पहले शो, शुरू कर दो शो करना, बस आपको यहाँ स्टेटस ही तो लिखना है। मैनेजमेंट कहती है सब्जेक्ट फाइव चेंज कर दो हेडर्स, बस कर दो, फिर मैनुअल काम ही नहीं रहेगा, क्योंकि सब्जेक्ट फाइव जैसे ही होगा मैच पिक करेगा सब्जेक्ट फाइव और वो ढूंढ देगा। हाँ अगर आप टाइपिंग में मिस्टेक कर दो, इसको लिख दो ऐसे सब्जेक्ट स्पेस फाइव, जो कि आप लिख सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, एरर आ जाएगा, तो वो आपको पता लग जाएगा कि कुछ गड़बड़ हो रही है, ठीक है ना, क्योंकि एक्सेल के लिए सब्जेक्ट फाइव और सब्जेक्ट फाइव स्पेस फाइव दोनों अलग हैं, राइट। तो स्पेलिंग्स का ध्यान रखें, केस सेंसिटिविटी का कोई इशू नहीं है एक्सेल में, ठीक है, जैसे मर्जी लिखें, स्मॉल में लिखें, कैपिटल में लिखें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये हमें मिल गया। अब इसके बाद मैं इस फंक्शन को ड्रैग कर रहा हूँ, ठीक है, मैं इसको ड्रैग कर देता हूँ, फिलहाल मैंने ये कर दिया। अब आप ध्यान से देखो, ये फॉर्मूला तुमने पहले सेट किया हुआ, इसमें ये आई ट्वेंटी थ्री हमने पहले ही सिलेक्ट किया है, तो अब लेफ्ट टू राइट आई हो जाएगा जे ट्वेंटी थ्री, लेकिन गड़बड़ होगी है क्या, आपका आंसर गलत आ एटीन। कैसे, आपको देखो सब्जेक्ट थ्री में एम्प्लॉय आईडी हंड्रेड एंड वन का स्कोर क्या है, चालीस, आपको क्या मिल रहा है अट्ठारह। क्यों? क्योंकि मैच फंक्शन ने सब्जेक्ट थ्री की पोजीशन आपको रिटर्न करती फाइव, जबकि आपके टेबल में वो पोजीशन है सिक्स। तो क्वेश्चन ये आता है कि फिर इसने पांच क्यों की, क्योंकि अगर आप VLOOKUP को बोल रहे हो कि पांचवें कॉलम पे जाए तो VLOOKUP तो यहीं जाएगा ना, क्योंकि यही उसके लिए फिफ्थ कॉलम है। अब क्वेश्चन ये आता है तो ये तो सिक्स होना चाहिए था, तो ये सिक्स क्यों नहीं हुआ, क्योंकि जब आप इसको एफ टू करोगे आप देखोगे सब्जेक्ट थ्री तो पिक हो गया, लेकिन टेबल मूव हो गया। अब टेबल क्यों मूव हुआ, क्योंकि आपने कॉलम फ्रीज ही नहीं किए। टेबल जब हमने स्टार्ट किया था, हमने स्टार्ट किया था डी से, डी हो गया ई, तो अगर टेबल यहाँ से स्टार्ट होगा तो नेचुरली आपका सब्जेक्ट थ्री वन टू थ्री फोर फाइव फिफ्थ पोजीशन पे होगा। मैच के लिए तो ये फिफ्थ हो गया, लेकिन VLOOKUP के लिए कलेश खड़ा हो गया, क्योंकि VLOOKUP को फिफ्थ मतलब सब्जेक्ट टू है। इसीलिए मैंने बोला कि मैच और VLOOKUP की टेबल सेम होने चाहिए, स्टार्टिंग पॉइंट और एंड पॉइंट, ठीक है। और वैसे भी हम मोस्टली 99% टाइम टेबल हमेशा पूरा ही फ्रीज करते हैं, तो मैं यहाँ पे डी को फ्रीज करने जा रहा हूँ। मैं चाहूँ तो फोर को भी कर सकता हूँ, पर मैं नहीं करूँगा ताकि आपको ये क्लियर होता रहे कि जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है हम यूज़ क्यों करें। फोर वैसी चीज़ नहीं होना लेफ्ट टू राइट, तो मैं करूँ क्यों चेंज, मैं इसको फ्रीज क्यों करूँ, राइट। मैं सिर्फ डी और के को फ्रीज करूँगा, आई को मैं छोड़ दूंगा क्योंकि लुकअप है ना, वो तो वो तो सब्जेक्ट थ्री भी बनेगा, फिर टू भी बनेगा, स्टेटस बनेगा, तो आई सेवनटीन आपका जे सेवनटीन के सेवनटीन करके चेंज होता रहेगा। तो जब आप इसको ऐसे ड्रैग करोगे आपके सामने आपके हेडर्स तैयार हैं, और जब ये तैयार हैं तो यहाँ पे पहली सेटिंग सारी हो रखी है इस VLOOKUP में, है कि नहीं। आपने एक सौ एक को उठाया, इस टेबल में गए, उसके बाद ये कॉलम नंबर पिक किया और आपका आंसर आ गया। और ये कॉलम नंबर अब डायनामिक है क्योंकि इस पे चल रहा है मैच फंक्शन। तो बस यही था आज का हमारा चैप्टर। अभी हम इस पे पहले मैं इस पे ड्रैग करके दिखाता हूँ आपको, फिलहाल के लिए हम इतना ही चलेंगे। आ, मैं इसको ड्रैग करता हूँ, ये हो गया आपके वैल्यूज, सब ऑटोमेट हो गया। अब मैनेजमेंट कहती है नो नो सब्जेक्ट हम सबसे पहले सब्जेक्ट वन दिखाएंगे, सब्जेक्ट टू दिखाएंगे, सब्जेक्ट थ्री, और उसके बाद हम दिखाएंगे स्टेटस। तो कोई बात नहीं, आप फटाफट से सब्जेक्ट वन डालो यहाँ पे और देखो कि सारी वैल्यूज आपकी खुद ब खुद चेंज होती रहेंगी। मैच फंक्शन की वजह से आपका VLOOKUP प्रॉपर डायनामिक बन गया। अब कोई टेंशन नहीं है, चाहे पचास हेडर्स हो चाहे सौ हेडर्स हो, मैच फंक्शन आपका हर चीज़ डायनामिक कर देगा आपके लिए। तो फाइनली यहाँ आके हम रुकेंगे और हम ये VLOOKUP यूज़ करेंगे। पिछला वाला जो भी किया वो सिर्फ आपको स्टेप बाय स्टेप एजुकेट करने के लिए था। आप कभी भी ये वाले VLOOKUPs नहीं लगाओगे जहाँ पे ये टू थ्री फोर मैनुअली ढूंढ के लिख रहे हो या फिर बिना मैच के VLOOKUP लगाई जा रहे हो, ठीक है। एक दो हेडर है तो चलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, फिर तो कॉमा टू कॉमा थ्री कर दो। अब मुझे अगर ढूंढना ही सब्जेक्ट वन सब्जेक्ट टू है तो मैच क्यों लगाना है, क्यों टाइम वेस्ट करना है। फटाफट से सब्जेक्ट वन का कॉलम देखा, सब्जेक्ट टू का देखा, मैनुअली लिख दिया। लेकिन मोस्टली हमारी रिक्वायरमेंट ऐसी होती है जहाँ पे आपके हेडर्स बहुत सारा, बहुत सारे हो सकते हैं, तो उस केस में आप ये VLOOKUP और मैच का कॉम्बिनेशन यूज़ कर सकते हो, है ना। कि आप अब आपके सामने ये सारे हेडर्स पड़े हुए हैं, तो क्वेश्चन ये आता है कि अब मैं ये हटा देता हूँ। अब चैलेंज ये था कि ये कॉलम नंबर तो आपको पता है ना क्यों लिखते हैं हम, तो यहाँ पे क्या कॉलम नंबर लिखूंगा मैं, हाँ टू लिखोगे आप, ठीक है। अब ये टू ऑटोमेटिक तो थ्री होगा नहीं जब आप इसको यहाँ ड्रैग करोगे, और थ्री भी क्या जरूरी थोड़ी है, हो सकता है यहाँ पे सब्जेक्ट फाइव पड़ा हो, तो सब्जेक्ट फाइव के अकॉर्डिंग आपको फॉर्मूला ठीक है, बस आपको बार बार मैनुअली चेक करना पड़ेगा। हाँ, तो अब आप सब्जेक्ट फाइव का नंबर देखोगे वो है एट, वो भी तब जब मैंने लिख दिया आपके लिए यहाँ, नहीं तो आपको वो भी सर्च करना पड़ेगा, राइट। तो ये भी एक अच्छा स्टेप है कि आप लिख दो ऐसे। लेकिन बात यह है कि आप ऐसे कब तक चलते रहोगे, हर एक सेल पे जाओगे फिर उसका अब सब्जेक्ट वन आ गया जी, अब सब्जेक्ट वन को मैं फोर करूंगा, तो ये सब जो आप मैनुअली कर रहे हो। अब अच्छा, अब आप ये बताओ आप फोर क्यों कर रहे हो, क्योंकि आप यहाँ से स्टार्ट कर रहे हो कैलकुलेशन वन टू थ्री फोर, और यहाँ आके रुक रहे हो क्यों, क्योंकि यहाँ पे ये वाला हेडर मिल गया हमें। यही चीज मैच करके दे रहा है आपको, यही चीज आप मैच को बोल रहे हो। आप मैच को क्या बोल रहे हो, मैच, क्योंकि मैच यही तो कर रहा है, जो आप मैनुअली चीजें ढूंढ रहे हो वही चीजें आपको मैच करके दे रहा है। आपने मैच को ये बोला कि भाई मैं यहाँ पे मैनुअली सब्जेक्ट वन का कॉलम फोर लिखूं यहाँ पे, इससे अच्छा ये है कि तू यहाँ पे फोर खुद ले आ, मैं तेरे को गाइड कर रहा हूँ। तो आपने बोला कि भाई अब जब आपका माइंड भी ये कैलकुलेट कर रहा था तो इसी को उठा रहा था ना पहले, इसको आप पिक कर रहे थे और फिर इसको यहाँ पे ढूंढना शुरू कर रहे थे। वही चीज़ आपने मैच को बोल दी। आपने मैच को बोला कि देख ऐसा है, ये जो भी यहाँ पे वैल्यू पड़ी है इसको पिक कर, लुकअप कर, कहाँ पे कर, इस टेबल में कर। तो इस टेबल में उसने स्टार्ट कर दिया ढूंढना वन बाय वन, यहाँ से स्टार्ट करेगा, लेफ्ट टू राइट ही हमेशा फंक्शन चलता है और टॉप टू बॉटम चलता है, कभी भी रिवर्स डायरेक्शन में फंक्शन सर्च नहीं करता। तो वो यहाँ से स्टार्ट करेगा, देखेगा यहाँ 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 जाता जाएगा, यहाँ पे रुक जाएगा वो, और वो देखेगा क्योंकि बंदे ने बोला है एग्जैक्ट मैच, तो एग्जैक्ट मैच मतलब ये इसको बिल्कुल एग्जैक्ट मैच मिल जाएगा। फिर वो काउंटिंग करेगा कि ये कहाँ पे पड़ा है, जैसे आपके माइंड ने काउंटिंग की थी, वो रिटर्न कर देगा आपको, फोर आ गया आपके सामने। अब इसी फॉर्मूले को आपने फिर लेफ्ट टू राइट ड्रैग कर दिया, क्यों, क्योंकि भाई मैं दोबारा से थोड़ी यहाँ पे नया मैच लिखूंगा, क्योंकि वो भी तो मैनुअल काम हो गया ना मेरे लिए। तो मैंने सेल रेफरेंसिंग का बहुत अच्छा यूज़ किया है यहाँ पे, और आई सेवनटीन को ओपन छोड़ दिया था, इसीलिए वो जे सेवनटीन हो गया। अब मैच ने सब्जेक्ट टू पिक कर लिया और उसका काम अब दोबारा से शुरू हो गया इस टेबल में। टेबल फ्रीज किया हुआ है हमने। अब सब्जेक्ट टू को वो ढूंढेगा यहाँ से, one two three four five six, अगर उसे मिलता है, नहीं मिलेगा तो एरर देगा। उसे मिल गया, उसने काउंट कर लिया कि भाई अगर यहाँ से स्टार्ट किया था तो पोजीशन क्या है, उसको फिर ये पाँच नंबर मिल गया। इस तरीके से मैंने सबकी पोजीशन ढूंढ ली है अपने आप मैच के थ्रू, जो मैं पहले मैनुअली अपने दिमाग से कर रहा था। तो अब मैच को सब कुछ प्रोवाइड कर दिया। उसके बाद फिर वही चीज़ मैंने की कि भाई यहाँ पे अब कॉलम नंबर जाएगा, तो कॉलम नंबर मैनुअली तो मैं लिख नहीं रहा हूँ, मैं तो इस सेल के साथ उसको लिंक कर रहा हूँ जहाँ पे ऑलरेडी फॉर्मूला लगा हुआ है। तो मैंने कहा कि आई ट्वेंटी थ्री में जो पड़ा है वो पिक कर लो। आई ट्वेंटी थ्री में क्या पड़ा हुआ है? आई ट्वेंटी थ्री में सब्जेक्ट वन पड़ा हुआ है, जो कि मैच ने ढूंढ के आपको उसकी पोजीशन रिटर्न की हुई है। तो यानी आई ट्वेंटी थ्री में चला गया फोर। आइडियली आप फोर ऐसे लिखो या फिर डायरेक्ट इस सेल को सिलेक्ट कर लो, एक ही बात है। लेकिन बेनिफिट ये हो गया कि जब आप फोर लिख रहे थे तो फोर अपने आप लेफ्ट टू राइट जाके फाइव टू थ्री एट नहीं होगा, लेकिन क्योंकि आपने अब सेल के साथ लिंक कर दिया तो एक्सेल अब अपना गोल्डन रूल अप्लाई करना शुरू कर देगा, क्योंकि आई ट्वेंटी थ्री जैसे ही लेफ्ट टू राइट जाएगा वो हो जाएगा जे ट्वेंटी थ्री, और जे ट्वेंटी थ्री में आपने पहले ही अपना पूरा हिसाब किताब सेट करके रखा हुआ है कि भाई जे ट्वेंटी थ्री में जैसे ही आएगा वो मैं यहाँ से पाँच पिक करवा लूँगा, और पाँच आपको पता है इस हेडर की पोजीशन है जो कि मैक्स ने यहाँ पे आपको पहले ही लाके दे रखी है। तो यहाँ पे पाँच आपका यूज शुरू हो जाएगा होना। फिर आप यहाँ जाओगे लेफ्ट टू राइट में वो ये वाला कॉलम उठा लेगा, फिर ये उठा लेगा। हाँ, ये ध्यान रखना है कि ये आई ट्वेंटी थ्री जब मैं नीचे जाऊँ आई ट्वेंटी फोर ना हो जाए, क्योंकि एक्सेल तो करेगा ना इसे चेंज। आई ट्वेंटी फोर तो ब्लैंक पड़ा हुआ है, तो मुझे तो चार ही चाहिए नीचे जाते हुए, चाहे एम्प्लॉय I D one zero one है, चाहे वन ज़ीरो एट है, चाहे वन ज़ीरो सेवन है, चाहे हंड्रेड है, सब्जेक्ट वन सबके लिए चौथा ही कॉलम होगा। इसीलिए मैंने कहा कि भाई ड्रैग करने से पहले आप इसको एक बार आई डॉलर ट्वेंटी थ्री बना दो बस। उसके बाद क्या, उसके बाद जब ये मैंने फॉर्मूला ड्रैग किया यहाँ पे, आप यहाँ पे देखो एफ टू करके, ये देखो तो ये पाँच उठ रहा है, एक सौ सात उठ रहा है, ये VLOOKUP का टेबल है, और यहाँ पे कहीं पे मैच का टेबल होगा। मैच का टेबल नहीं आ रहा है, आई थिंक मैंने ड्रैग नहीं किया, मैं इसको ड्रैग करता हूँ, ड्रैग कर लो या कॉपी पेस्ट कर लो, एक ही बात है फॉर्मूले को आई मीन। ये अब आप इसको एफ टू करो, देखो ये टू पिक हो रहा है, हंड्रेड पिक हो रहा है, ये VLOOKUP टेबल और यहाँ पे मैच का टेबल है, ठीक है। मैच का मैच का टेबल मतलब सॉरी मैच का टेबल बेसिकली ये जो टेबल है वो यहाँ पे दिखेगा ना आपको। आप जब यहाँ पे आपके आप एफ टू करोगे, ये रहा, ये रहा, और ये स्टेटस पिक हो रहा है। तो इस तरीके से ये सारी डिजाइनिंग की है। अब आप जब भी आप इसको चेंज करते हो, आप कहते हो ये नेम होना चाहिए, तो मैच ने तो पहले ही पिक क्या करना है, जो वैल्यू आपकी आई सेवनटीन में होगी। मैच ऐसा तो नहीं कर रहा है ना कि वो कुछ स्टैटिक चीज़ पिक कर रहा है, वो वो चीज़ पिक कर रहा है जो आपने आई सेवनटीन में रखी है। अब आई सेवनटीन में आप क्या रखते हो ये डिपेंड करता है। अब जैसे ही आई सेवनटीन में से नेम मिला, उसने नेम की पोजीशन आपको रिटर्न कर दी। यही चीज़ पहले आप मैनुअली कर रहे थे यहाँ पे, जब मैं आपको बोल रहा था कि अच्छा फिर कल अगर नेम आपका यहाँ आ गया तो आप क्या करोगे, ये थोड़ी चेंज हो रहा है। ये तभी चेंज होगा भाई जब यहाँ पे आके आप कहोगे कि नेम का कॉलम चेंज किया जाए, जो कि है थ्री, तो मैं इसको यहाँ थ्री करूँगा तो ये चेंज हो जाएगा। लेकिन यही काम अब आपका मैच फंक्शन कर रहा है, ठीक है, इसीलिए हमने इसको इस तरीके से ऑटोमेट किया है। तो जो VLOOKUP का कॉलम नंबर है उसको हम मैच के थ्रू ऑटोमेट कर रहे हैं।